Hello guys, welcome to Aadharshila Academy. Aadharshila Academy में आप सबका स्वागत है। जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे CBSE के class 7th के maths का chapter 1 integers, जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन 5 का पार्ट ए। तो चलिए जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट ए। तो क्वेश्चन नंबर 5 है find the product using suitable properties. हमें Integers दिए हुए हैं जिनका हमें प्रोडक्ट करना है। प्रोडक्ट मतलब दोनों को मल्टीप्लाई करना है और उसमें बताना है कि इसमें कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ किया गया है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट ए। तो ये है पार्ट ए जिसमें दिया हुआ है twenty six into minus forty eight plus minus forty eight into minus thirty six. अब यहाँ देखिए 26 के भी पास माइनस फोर्टी एट है और माइनस थर्टी सिक्स के भी पास माइनस फोर्टी एट है, तो यहाँ पर दोनों के पास माइनस फोर्टी एट है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो होती है a into B equal to A into C. अगर हम यहाँ पर माइनस फोर्टी एट को ए मान लें तो ट्वेंटी सिक्स बी हो जाएगा और माइनस थर्टी सिक्स सी हो जाएगा, और दोनों के पास माइनस फोर्टी एट कॉमन है। यहाँ भी दोनों जगह ए कॉमन है, इसलिए यहाँ लगेगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। अगर आपने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी वाला सेशन नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पर जाकर उस पर क्लिक करके डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी वाला सेशन देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों के पास माइनस फोर्टी एट है, इसलिए हम माइनस फोर्टी एट को अलग से लिख लेंगे, यानी कॉमन निकाल लेंगे दोनों के पास से। तो यहाँ पर बचेगा माइनस फोर्टी एट इंटू ब्रैकेट में twenty six plus minus thirty six और ब्रैकेट क्लोज। चलिए इसको थोड़ा और अच्छे से हम यहाँ पर समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे twenty six into minus forty eight plus minus forty eight into minus thirty six. अब देखिए ट्वेंटी सिक्स के भी पास माइनस फोर्टी एट है और माइनस थर्टी सिक्स के भी पास माइनस फोर्टी एट है। अगर मैं यहाँ से माइनस फोर्टी एट को छुपा दूँ और यहाँ से भी माइनस फोर्टी एट को छुपा दूँ तो क्या बचेगा? मैंने माइनस फोर्टी एट यहाँ छुपा दिया और मैंने माइनस फोर्टी एट यहाँ भी छुपा दिया। छुपा दिया मतलब दोनों माइनस फोर्टी एट थे तो उसमें से दोनों को मिलाकर मैंने एक ही माइनस फोर्टी एट बना दिया, जैसे यहाँ बना दिया है। इसी को बोलते हैं कॉमन लेना। तो अब क्या बचेगा? अब बचेगा ट्वेंटी सिक्स प्लस और ब्रैकेट में माइनस थर्टी सिक्स। वही मैंने यहाँ लिखा है ट्वेंटी सिक्स प्लस फिर ब्रैकेट में माइनस थर्टी सिक्स और माइनस फोर्टी एट कॉमन लिया था इसलिए उसको ब्रैकेट से बाहर लिखा है और फिर माइनस फोर्टी एट का इंटू किया है मैंने इन दोनों Integers में। तो चलिए अब इसको आगे सॉल्व करते हैं।
तो सबसे पहले हम बोर्ड मास के रूल के हिसाब से ब्रैकेट के अंदर क्या जो भी Integers होते हैं उनको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ भी हम वैसे ही करेंगे। तो ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम दोनों साइंस को आपस में इंटू करेंगे। प्लस इंटू माइनस होता है माइनस, तो इसको हम लिखेंगे माइनस फोर्टी एट इंटू ब्रैकेट में twenty six plus into minus minus और फिर थर्टी सिक्स। अब देखिए यहाँ ट्वेंटी सिक्स प्लस है और माइनस थर्टी सिक्स यहाँ है। थर्टी सिक्स का साइन माइनस है और ट्वेंटी सिक्स का साइन प्लस है। जब दोनों के साइन अलग अलग होते हैं तो दोनों आपस में माइनस होते हैं। तो हम थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी सिक्स माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा टेन। तो इसको हम लिखेंगे minus forty eight into ten, दोनों को माइनस करने से आएगा टेन। थर्टी सिक्स बड़ा इंटीजर है इसलिए उसका साइन यहाँ लगेगा। अब यहाँ देखिए minus forty eight into minus ten करना है तो यहाँ सबसे पहले हम साइन को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, minus into minus, minus into minus होता है प्लस, और उसके बाद हम लिखेंगे फोर्टी एट इंटू टेन। सबसे पहले साइन आपस में इंटू होंगे, उसके बाद Integers आपस में इंटू होंगे। तो माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस, और फोर्टी एट इंटू टेन हो जाएगा फोर एट्टी, और यही होगा हमारा आंसर। तो आज का सेशन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, इसके लिए आपको इसको ध्यान से देखना पड़ेगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। अगर आपको इस सेशन में कोई भी डाउट हो कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा और आपको और अच्छे से उसमें एक्सप्लेन कर दूंगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में और डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव के आगे के पार्ट्स। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में।